हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जेबीटी बनाम बीएड केस की। जेबीटी की भर्ती में बीएड पास अभ्यर्थियों को लेने के विवाद में शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने एक बड़ा कदम उठाया है। कुछ रोज़ पहले जेबीटी के अभ्यर्थियों के साथ बातचीत के बाद बुधवार को शिक्षा मंत्री ने स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला के अध्यक्ष और सचिव को तलब किया था। शिक्षा मंत्री के कार्यालय में एजुकेशन बोर्ड के साथ एलिमेंट्री और हायर एजुकेशन के निदेशकों की भी बैठक हुई। इसमें इस पूरे झगड़े पर चर्चा की गई। बैठक में स्कूल शिक्षा बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर निपुण जिंदल ने बताया कि एजुकेशन बोर्ड ने यह बदलाव प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय से आए एक लेटर के आधार पर किया था, जो निदेशक ने जारी किया है। निदेशक ने इस लेटर के लिए एनसीईटी के निर्देशों को आधार बनाया है। हालांकि राज्य सरकार ने न तो अभी तक जेबीटी भर्ती के भर्ती नियमों को बदला है, न ही एनसीईटी के नए निर्देशों को अडॉप्ट किया है। इसके बावजूद जेबीटी भर्ती में बीएड के अभ्यर्थियों को लिया जा रहा है और नियुक्ति भी दी जा रही है। ये पूरा मामला दो तरह से न्यायालय के अधीन है। राजस्थान में गए केस में हिमाचल भी सुप्रीम कोर्ट में जवाब दायर किया था और इस मामले में जजमेंट रिजर्व हो गई। दूसरी तरफ हिमाचल हाई कोर्ट में अलग अलग तरह के अभ्यर्थी याचिका में जाते हैं और वह मामले भी सुनवाई के अधीन हैं। ऐसे में शिक्षा मंत्री जेबीटी अभ्यर्थियों की बात सुनने के बाद शिक्षा बोर्ड से उनकी स्थिति जानना चाहते थे। आपको बता दूं, जेबीटी और बीएड का टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट अलग अलग होता है, इसलिए पहले बीएड जेबीटी भर्ती में नहीं आ पा रहे थे, लेकिन फिर शिक्षा निदेशालय ने एक लेटर जारी कर बोर्ड को इनको भी जेबीटी का टेट करने की अनुमति दे दी। उसके बाद मामला ज़्यादा पेचीदा हो गया। अब राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतज़ार करने के साथ साथ टीईटी के पात्रता नियमों में भी बदलाव कर सकती है।